नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है STUDY WITH SMARTNESS के साथ। आशा करता हूं कि आप अच्छे होंगे, आपका परिवार रोजाना की तरह बहुत ही अच्छा होगा। हमेशा यूं ही मुस्कुराते रहिए और पढ़ते रहिए STUDY WITH SMARTNESS का। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने जितने सारे विकार हैं, डिसऑर्डर, हाँ जितने सारे डिसऑर्डर हैं एक ही वीडियो में कवर किए जाएंगे, तो आपको वीडियो को क्या है लास्ट तक देखना है। और हाँ, अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन जरूर प्रेस कीजिए, उससे क्या होगा, आपको आने वाले नोटिफिकेशन की अपडेट टाइम पर मिलती रहेगी। तो फ्रेंड्स, क्या है अपडेट आज आपके सामने, बाल विकास के सभी डिसऑर्डर। पूरा वीडियो देखने पर आपकी कोई भी शिफ्ट होगी, पाँच नंबर पक्के होते हैं फ्रेंड्स। तो इसी के साथ अपन देखने चल रहे बाल विकास के डिसऑर्डर जो इस प्रकार हैं। सबसे पहला डिसऑर्डर ओसीडी। फ्रेंड्स, कई बार एग्जाम में यही पूछ लिया जाता ओसीडी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। एग्जाम में मैक्सिमम यही आता है। तो ओसीडी का मतलब ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। अब इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स, मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ओसीडी में बार बार हाथ धोना, बार बार हाथ धोना, एग्जाम में कई बार आता है कि अगर किसी को बार बार हाथ धोने की आदत है तो किस प्रकार का विकार है, तो आपको वहाँ बताना है ओसीडी। अब इसमें क्या है फ्रेंड्स, यह एक प्रकार का चिंता विकार है। इस प्रकार से ग्रसित व्यक्ति एक ही चीज़ को बार बार जांच करने की आवश्यकता अनुभव करता है, जैसे बार बार हाथ धोना, बार बार किसी चीज़ को जांचना, बहुत ज़्यादा सफाई करना, सर्दी में भी रजाई या चबूतरा साफ करना, ये इस प्रकार के डिसऑर्डर के काम होते किसके, ओसीडी के। इसका फुल फॉर्म रहता है ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर। और भी फ्रेंड्स क्या है ये देखिए, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर ऐसा माना जाता है, जो कि आपको चित्रात्मक तरीके से मैंने समझाया है। चलते नेक्स्ट, नेक्स्ट डिसऑर्डर में। तो फ्रेंड्स नेक्स्ट डिसऑर्डर क्या है, बाइपोलर डिसऑर्डर। यह फ्रेंड्स क्या होता है कि इसको हिंदी में द्विध्रुवी विकार कहा जाता है या मनोदशा विकार भी कहा जाता है। फ्रेंड्स कई बार एग्जाम में यही आता है कि मनोदशा विकार किसको कहा जाता है, तो बाइपोलर डिसऑर्डर को मनोदशा विकार कहा जाता है। अब मनोदशा में बारी बारी से विपरीत अवस्था में आती है। मनोदशा को सनक या उन्माद भी कहते हैं। कई बार फ्रेंड्स ये शब्द आते हैं एग्जाम में कि सनक या उन्माद किसको कहा जाता है, तो फ्रेंड्स सनक या उन्माद भी बाइपोलर डिसऑर्डर को कहा जाता है। दूसरी मनोदशा को अवसाद भी कहते हैं। एग्जाम में कई बार टॉप ट्रेंडिंग पर रहा है कि अवसाद किसको कहा जाता है, तो अवसाद भी बाइपोलर डिसऑर्डर को कहा जाता है। चलते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर का उदाहरण किस प्रकार रहता है? इस प्रकार के रोग से व्यक्ति सोना नहीं चाहता है, ऐसे व्यक्ति का मूड बहुत जल्दी जल्दी बदलता रहता है। एग्जाम में आएगा कि जिस व्यक्ति का मूड बहुत जल्दी जल्दी बदलता रहता है, इस प्रकार के डिसऑर्डर को क्या कहा जाता है? तो आप लोगों को बताना है कि बाइपोलर डिसऑर्डर द्विध्रुवी विकार या मनोदशा, अवसाद, उन्माद, इस प्रकार के डिसऑर्डर को कहा जाता है। तो यहाँ से आपके इतने क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। चलते हैं नेक्स्ट पर, और क्या है। अब फ्रेंड्स बाइपोलर डिसऑर्डर तीन प्रकार के होते हैं। बाइपोलर डिसऑर्डर तीन प्रकार के होते हैं, द्विध्रुवी फर्स्ट, द्विध्रुवी सेकंड और साइक्लोथाइमिन। अब फ्रेंड्स जैसा कि मैंने चित्रात्मक तरीके से समझाया गया है, ये देखिए friends, bipolar disorder include manic episode. Friends ये बाइपोलर डिसऑर्डर में जो ग्रसित लोग हैं वो दिखाई दे रहे हैं आपको, तो आप चित्रात्मक तरीके से समझ जाइए बाइपोलर डिसऑर्डर इस प्रकार से रहता है। उम्मीद करूंगा सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। चलते हैं नेक्स्ट पर, जीएडी। अब जीएडी फ्रेंड्स कई बार एग्जाम में आ जाता है कि जीएडी क्या कहलाती है। तो फ्रेंड्स जीएडी का फुल फॉर्म होता है जनरलाइज्ड एंग्जायटी डिसऑर्डर, यानी सामान्यीकृत चिंता विकार जीएडी को कहा जाता है। अब एनाक्सी डिसऑर्डर, दुश्चिंता विकार। दुश्चिंता विकार क्या होता है फ्रेंड्स की आपने देखा होगा साधारण शब्दों में घबराहट, जब टेंशन बढ़ जाती है, जब टेंशन बढ़ जाती है तो दुश्चिंताओं का विकार हो जाता है। यहाँ से आपके इतने क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। उसके बाद दुश्चिंता विकार मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। अब दुश्चिंता विकार फ्रेंड्स क्या होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं। एक सामान्यीकृत चिंता विकार, इसको इंग्लिश में कहते हैं जनरलाइज्ड एंग्जायटी डिसऑर्डर। दूसरा होता है पैनिक अटैक, तीव्र घबराहट या पैनिक बीमारी। तीसरा होता है दुर्भीति या फोबिया डिसऑर्डर, यह इसमें अनावश्यक रूप से डर लगता है। अब इनके बारे में मैं डिस्क्राइब से अध्ययन करवाने जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स व्यापक चिंता रोग, इसमें क्या फ्रेंड्स, इसमें व्यक्ति की ज़रूरत से ज़्यादा और अवास्तविक चिंता से ग्रस्त रहता है, जैसे मुंह सूखना। फ्रेंड्स देखिएगा एग्जाम में यही आएगा, मुंह सूखना तो कौन सा विकार जाएगा, मांसपेशियों में तनाव तो कौन सा विकार जाएगा, सांस फूलना से कौन सा विकार जाएगा, तो आपको लगाना व्यापारिक व्यापक चिंता रोग। उसके बाद आएगा पैनिक रोग, तीव्र घबराहट की स्थिति में व्यक्ति को अचानक बहुत तेज घबराहट होने लगती है, बहुत तेज घबराहट होने लगती है, व्यक्ति को अलग लगता है कि उसका दम घुट रहा है, उसका दम घुट रहा है। ऐसे में दिक्कत, चक्कर आने लगते हैं, जैसे पागल हो जाना, पागल हो जाना, बेहोशी में हो जाना या हृदय रुक जाना, इस प्रकार के चिंता रोग को पैनिक रोग कहा जाता है। उसके बाद आता है फोबिया।
इसमें किसी व्यक्ति को अनावश्यक डर लगता है, इसमें किसी व्यक्ति को अनावश्यक डर लगता है, जैसे छिपकली से डर, तिलचट्टों से डर। एग्जाम में यही आएगा फ्रेंड्स, अगर किसी व्यक्ति को छिपकली से डर लगता है तो किस प्रकार का रोग है, तो एग्जाम में रहेंगे अवसाद, उन्माद, फोबिया या चिंता। तो आप लोगों को वहाँ पर लगाना है फोबिया। तो उम्मीद करूँगा आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे डिसऑर्डर क्या है, ए एस डी। एग्जाम में फ्रेंड्स कई बार एग्जाम में यही आ जाता है, ए एस डी क्या कहलाता है, तो इंग्लिश में फुल फॉर्म पूछा जाता है, तो फुल फॉर्म में सबसे पहले तो यही आ जाता है ए एस डी का फुल फॉर्म क्या है। तो एस डी का फुल फॉर्म है autism, autism spectrum disorder. Friends English में थोड़ा सा वर्डों में मिस्टेक भी हो सकती, कोई दिक्कत नहीं है इंग्लिश में, तो मैंने वो समझाया गया है यहाँ पर भी, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, स्वलीनता विकार। तो फ्रेंड्स ये देखिए करेक्ट ऑटिज्म ए आएगा, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर ए आएगा। मैंने जो लिखा है वो जल्दी जल्दी समय अभाव के कारण लिख दिया है, तो समझने की कोशिश कीजिएगा। बाकी ऑटिज्म ऐसा रहता है, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, तो इतने सारे विकार रहते हैं जो कि आपको दिखाए गए हैं। ये देखिए gifted, sensory state disorder, auditory process, depression, ADD, ODD, specific learning difficulties, ADHD, anxiety, Tourette, OCD. तो उम्मीद करूंगा आप लोगों को ये समझ में आया होगा। चलते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम आती है वो दिखाने। स्वलीनता मस्तिष्क के विकास के दौरान होने वाला विकार है, मतलब ऑटिज्म मस्तिष्क के दौरान होने वाला विकार है। इसको आत्ममोह, इसको क्या आत्मविमोह या स्वपरायत कहते हैं। इसमें व्यक्ति सीमित दोहराव और युक्त व्यवहार करता है। उदाहरण, एक ही काम को बार-बार दोहराना। एक ही काम को अगर बार-बार दोहरा रहा है तो ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर कहलाता है। और इसमें क्या होता है, यह सब बच्चे के तीन साल के पहले से प्रारंभ हो जाता है। आत्मविमोह या स्पेक्ट्रम विकार कहते हैं, जैसे एस्पर्जर सिंड्रोम। अब पहचान किसी को नज़र मिलाने से कतराना, मतलब ये इस प्रकार के विकार, विकार में व्यक्ति क्या होता है, नज़र मिलाने से कतराता रहता है। उम्मीद करूंगा समझ में आ गया होगा। उसके बाद आता है टिक डिसऑर्डर। यह एक प्रकार का विकार होता है जिसमें बच्चे करते हैं। उदाहरण, आंखें मचकाना, जीभ निकालना, नाक को सूंघना, नाक को सूंघना, खांसना बिना जुकाम के। तो ये इस प्रकार का डिसऑर्डर टिक डिसऑर्डर रहता है। एग्जाम में फ्रेंड्स यही आएगा कि अगर बच्चे नाक सूंघता है, आंखें मीचता है, जीभ निकालता है तो किस प्रकार का डिसऑर्डर, तो आपको लगाना है टिक डिसऑर्डर। यह बच्चों में पाँच से चौदह साल के बच्चों में पाया जाता है।
नेक्स्ट क्या है फ्रेंड्स, ये देखिए, इसमें ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर को मैंने यहाँ भी बताया गया है, ये समझ लीजिएगा। अब बार टिक डिसऑर्डर, बार बार पलकों को झपकाना, शब्दों को दोहराना, बाहों को हिलाना, कंधों को हिलाना, गला साफ करना, इस प्रकार के डिसऑर्डर आएंगे तो आपको टिक डिसऑर्डर पर क्लिक करना है। ऑटिज्म डिसऑर्डर के बारे में आप चित्रात्मक तरीके से समझ लीजिए। इसके बाद चलते अपन एडीएचडी। एग्जाम में यहाँ से पाँच नंबर का कंफर्म आएगा। Attention deficit hyper activity disorder, ADHD का फुल फॉर्म रहता है। मतलब ध्यान की कमी और अत्यधिक सक्रियता की बीमारी को ध्यान अभाव अति सक्रियता विकार कहा जाता है। फ्रेंड्स ये देखिए चित्र के माध्यम से, what is attention deficit hyper activity disorder, मतलब हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर क्या कहलाता है, किस बच्चों में पाया जाता है। तो यहाँ पर ये देखिए, जो बच्चे इस प्रकार से रहते हैं वो हाइपर एक्टिविटी डिसऑर्डर के शिकार पाए जाते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद an estimated 3.5 of children ADHD. उदाहरण क्या आएगा, क्रिकेट खेलते समय अपनी बैटिंग का इंतजार ना कर पाना, क्रिकेट खेलते समय ग्राउंड में दौड़ते रहना, इस प्रकार का disorder attention deficit hyper activity disorder कहलाता है। और इसके बाद क्या है रहता फ्रेंड्स की जो बच्चा होगा एक जगह स्थिर नहीं रह पाएगा। अटेंशन का मतलब क्या होता है, जो बच्चा एक जगह स्थिर नहीं रह सकता, उसका ध्यान इधर उधर जाता रहेगा, तो ये अटेंशन कहलाता है। उसके बाद हाइपर एक्टिविटी, ज़्यादा हाइपर होगा, एक जगह स्थिर नहीं बैठ पाएगा, हाइपर मतलब जल्दी जल्दी गुस्सा आना, इस प्रकार के बच्चों में पाया जाता है, तो हाइपर एक्टिविटी कहा जाता है। अब इम्पल्सिविटी, अभिभावक बताते हैं बच्चा एक जगह ठीक तरीके से बैठता नहीं है, हमेशा कुछ ना कुछ करता रहेगा। स्कूल से उसकी शिकायत आती है, टिक कर नहीं बैठता, सारा दिन चलता रहता है, आगे पीछे मुड़ कर के बात करता रहता है, ध्यान नहीं दे पाता है, इस प्रकार के विकार एडीएचडी में पाए जाते हैं। उसके बाद अटेंशन, बहुत देर तक एक ही चीज़ पर कंसंट्रेट नहीं कर पाता, एक ही कॉपी पर कार्य करता रहेगा, बीच में उठ जाएगा, गेम पूरा नहीं खेलता है, टीवी के रिमोट को बदलता रहेगा, टीवी के रिमोट से चैनल को यहाँ वहाँ करता रहेगा, इस प्रकार की हरकतें करेगा, तो इस प्रकार का डिसऑर्डर एडीएचडी कहलाता है। उम्मीद करूँगा आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और इसी टाइप के वीडियो पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, अपने फ्रेंडों में शेयर कीजिए। मिलते हैं जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।